चूहे यानी रैट्स दिखने में जितना मासूम लगता है उतना ये है नहीं। ये आपके गार्डन में कितना नुकसान कर सकता है ये आप तब तक नहीं समझ सकते जब तक आपके गार्डन में चूहे का अटैक ना हो। पिछले कुछ पंद्रह बीस दिनों से इन्होंने मेरे नाक में दम करके रखा है। जब भी मैं कोई सीडलिंग लगाता हूँ या फिर पौधे का कटिंग लगाता हूँ तब ये आकर उन सभी को ख़राब कर देते हैं। यहाँ तक कि मैंने कुछ गोभी के पौधे लगाए हुए थे, उनको भी ये पूरा खा गए। यहाँ पर आप वीडियो में देख ही सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल का रेगुलर व्यूअर हैं तो फिर आप जानते ही होंगे इन्होंने मेरा कितना पौधा ख़राब किया है। इनको कंट्रोल करने के लिए मैंने पिछले कुछ दिनों से बहुत तरीके का यूज़ किया है, जो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, ताकि अगर आपके गार्डन में भी मेरी गार्डन की तरह चूहे का अटैक हो तो फिर आप उन्हें बड़े आराम से कंट्रोल कर सकें। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपको कभी ना कभी काम में ज़रूर आएगा। Hello Friends, मेरा नाम है सुरजीत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Roof Gardening। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चूहों को अपने गार्डन से भगाने के लिए आपको सबसे पहले कुछ काम करना पड़ेगा। उनमें से पहला काम है, आप जितना हो सके अपने गार्डन को क्लीन कर लीजिए। गार्डन के ऊपर अगर कोई सूखा पौधे का पत्ता होगा या फिर आपके पौधे का पॉट बहुत ही पास-पास रखा होगा तो उनको आप थोड़ा-थोड़ा दूर रखिए और सूखे हुए पत्ते या फिर ब्रांच उनको आप फेंक दीजिए। उसके बाद झाड़ू लगा के पूरे अपने गार्डन को क्लीन कर लीजिए। इसके अलावा अगर आपके गार्डन में कहीं पर जमा हुआ पानी है तो फिर आप उसे तुरंत हटा लीजिए, क्योंकि चूहे को बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत होता है और पानी जहाँ पर होता है चूहे भी वहाँ पर ही आ जाता है। इसीलिए आप अगर कोई जमा हुआ पानी है आपके गार्डन में उसको हटा लीजिए। अब हम बात करते हैं आप रैट्स को किस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं इसके बारे में। सबसे पहला जो तरीका है वो है रोडेंटिसाइड यूज़ करना। इसके लिए आप मार्केट में अवेलेबल कुछ इस तरीके का रोडेंटिसाइड खरीद सकते हैं, लेकिन ये पॉइजनस होता है, इसीलिए जब आप इसको यूज़ करें तब आपको थोड़ा सा सावधानी बरतना पड़ेगा, नहीं तो ये आपके बच्चों के लिए या फिर आपके घर में अगर कोई पेट्स है उनके लिए खतरनाक हो सकते हैं। रोडेंटिसाइड के बारे में मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि मैंने ये यूज़ किया लेकिन मुझे इसका कोई भी रिज़ल्ट नहीं मिला, लेकिन आप इसे यूज़ करके देख सकते हैं कि आपको रिज़ल्ट मिलता है या फिर नहीं।
सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। दिखने में ये कुछ इस तरीके का दिखता है और इसके साथ कोई भी खाना मिलाने का ज़रूरत नहीं पड़ता। आप बस इसको लेके अपने गार्डन में वहाँ पर थोड़ा सा रख दीजिए जहाँ पर चूहे का बहुत ज़्यादा अटैक हो रहा हो। इस तरीके से आप अपने गार्डन में जहाँ जहाँ पर चूहों का अटैक हो रहा हो वहाँ पर इसे छिड़क सकते हैं। उसके बाद चूहे आएंगे और इसे खाएंगे, उसके बाद मर जाएंगे। अब मैं आपको बताता हूँ चूहे को अपने गार्डन से भगाने का सबसे अच्छा तरीका। इसके लिए आप कुछ इस तरीके का एक चूहे पकड़ने का केज खरीद लीजिए। ये आपको किसी भी मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाएगा और ये ज़्यादा महंगा भी नहीं होता और एक बार ख़रीदने के बाद आप इसे बार-बार कई सालों तक यूज़ कर सकते हैं। इस केज के अंदर एक लोहे का डंडा होता है जिसके अंदर खाना या फिर कोई भी फल जो चूहे खाते हैं उसको अटक दिया जाता है। मैंने यहाँ पर एक एप्पल का यूज़ किया है। कुछ इस तरीके से उस रॉड के अंदर एप्पल को मैं यहाँ पर घुसा दूंगा जिससे कि अटक जाए। उसके बाद इसके पीछे एक ढक्कन होता है, उसको हम अटक देंगे और जो ऊपर वाला पिन होता है उसको हम इस रॉड के साथ कुछ इस तरीके से हल्के से अटक देंगे। अब मैं बताता हूँ ये कैसे काम करता है। चूहा इसके अंदर आएगा एप्पल को खाने के लिए और एप्पल को पकड़ेगा, तभी ये रॉड अपने जगह से हिल जाएगा और इस केज का ढक्कन अटक जाएगा और चूहा अंदर फंस जाएगा। इस तरीके से ये काम करता है। इसको हम वहां पर रखेंगे जहां पर चूहे का सबसे ज़्यादा अटैक हो रहा हो। यहाँ पर मैंने अपने केज को ऐसी जगह पर रखा है जहाँ पर चूहे का सबसे ज़्यादा अटैक हो रहा हो और इसके अंदर मैंने बिस्किट यूज़ किया है। इसको यूज़ करने का बेस्ट टाइम है रात का टाइम, क्योंकि चूहे ज़्यादातर रात के टाइम पे ही निकलते हैं। अगले दिन सुबह आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चूहा पकड़ा गया। इस तरीके से मैंने पाँच छः चूहे पकड़े हैं अपने गार्डन से। उसके बाद आप यकीन मानिए मेरे गार्डन में चूहे का जो अटैक हुआ था वो बहुत ही कम हो गया। फिर भी दो चार चूहे अभी भी हैं, उनको भी मैं धीरे-धीरे पकड़ता रहूँगा। उसके बाद उनको मैं दूर छोड़ आऊँगा। ये तरीका ही मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि मैंने जो दूसरा तरीका यूज़ किया है वो कोई भी काम का नहीं है, इसीलिए मैंने इसको आप लोगों के साथ शेयर किया है।
अगर आपको ये रैट केज मार्केट में नहीं मिलता तो फिर आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में अमेज़न का लिंक दिया है, आप वहाँ से इसे खरीद सकते हैं। ये तरीका ही मुझे सबसे अच्छा लगा क्योंकि इससे मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। आप भी इसे यूज़ कीजिए और देखिए आपको कैसा रिजल्ट मिलता है। उसके बाद नीचे कमेंट में आके ज़रूर बताइएगा। यही था आज का वीडियो, आप अपने गार्डन में किस तरीके से रैट्स को कंट्रोल कर सकते हैं इसके बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्त के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। इससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you, happy gardening.